समस्या। एक शिकारी जो शिकार खेल रहा था, उसके हाथ की बंदूक से अनायास ही गोली छूटकर एक पेड़ के तने से जा टकराई और वहां से लगकर एक राहगीर को जख्मी कर दिया। क्या ऐसी परिस्थिति में वादी को क्षतिपूर्ति मिलेगी और क्या प्रतिवादी कोई बचाव पेश कर सकता है? उदाहरण सहित स्पष्टीकरण दीजिए। समाधान उपर्युक्त समस्या के समकक्ष ही एक निर्णीत वाद स्टेनली बनाम पॉवेल, स्टैनली वी पावेल अठारह में स्पष्ट किया गया था, जिसके अंतर्गत शिकारी को उत्तरदायित्व से मुक्त ठहराया गया, जिसका शिकार खेलते समय गोली अनायास ही उछलकर सामने पेड़ से टकराकर वादी को लग गई और प्रतिवादी ने अपने बचाव में अवश्यंभावी दुर्घटना का इनेविटेबल एक्सीडेंट ही बचाव लिया, जिसे न्यायालय ने माना एवं वादी को क्षतिपूर्ति नहीं दिलाई गई, क्योंकि यहाँ पर प्रतिवादी को इसकी प्रत्याशा नहीं थी कि अनायास ही गोली पेड़ से टकराकर राहगीर को लग जाएगी। अब हम स्टैनली बनाम पॉवेल केस को इस चित्र के माध्यम से समझेंगे। इस तस्वीर में देखें, यह है पॉवेल, दूसरी तरफ है मुर्गा, बीच में एक पेड़ और घर है, उस साइड में खड़ा है। स्टैनली पॉवेल ने बंदूक चलाई मुर्गे को मारने के लिए, लेकिन बंदूक की गोली पेड़ से टकराकर स्टैनली के आंख में जा लगी, जिसमें स्टैनली घायल हो गया। अब वादी स्टैनली ने प्रतिवादी पॉवेल पर क्षतिपूर्ति का वाद दायर किया, कोर्ट से क्षतिपूर्ति की मांग की, जिसमें कोर्ट ने प्रतिवादी पॉवेल के पक्ष में फैसला दिया और वादी स्टैनली को क्षतिपूर्ति देने से इनकार कर दिया। स्टैनली बनाम पॉवेल के तथ्य। स्टैनली बनाम पॉवेल के मामले में अठारह सौ इक्यावन में अपील न्यायालय सिविल डिवीजन में सुनवाई हुई। केंद्रीय मुद्दा यह था कि क्या प्रतिवादी पॉवेल एक शूटिंग पार्टी के दौरान वादी स्टैनली को लगी चोट के लिए उत्तरदायी था। स्टैनली उस समय घायल हो गया जब पॉवेल द्वारा चलाई गई गोली एक पेड़ से टकराकर उसकी आंख में लगी। चोट को आकस्मिक माना गया, पॉवेल की ओर से लापरवाही का कोई सबूत नहीं था। प्रारंभ में एक जूरी ने पाया कि पॉवेल लापरवाही से काम नहीं कर रहे थे और स्टैनली को हंड्रेड का हर्जाना दिया। हालांकि दोनों पक्षों के समझौते पर मामले को अंतिम निर्णय के लिए न्यायाधीश के पास भेज दिया गया। मुद्दा उठाया, क्या प्रतिवादी की बंदूक से निकली गोली के कारण वादी को लगी चोट के लिए प्रतिवादी उत्तरदायी था, भले ही चोट आकस्मिक थी और प्रतिवादी की लापरवाही या जानबूझकर किए गए कार्य के कारण नहीं थी। बहसवादी ने तर्क दिया कि प्रतिवादी को उत्तरदायी होना चाहिए क्योंकि चोट प्रतिवादी की बंदूक से चली गोली के कारण हुई थी। प्रतिवादी ने तर्क दिया कि वह उत्तरदायी नहीं था क्योंकि चोट आकस्मिक थी और उसकी लापरवाही या जानबूझकर किए गए कार्य के कारण नहीं हुई थी। स्टैनली बनाम पॉवेल निर्णय अदालत ने माना कि चोट आकस्मिक थी और अपरिहार्य दुर्घटना से बचाव उपलब्ध था। चूंकि चोट प्रतिवादी की लापरवाही या जानबूझकर किए गए कार्य के कारण नहीं हुई थी, इसलिए प्रतिवादी वादी की चोट के लिए उत्तरदायी नहीं था। प्रतिवादी के पक्ष में फैसला बरकरार रखा गया। अदालत ने मामले की परिस्थितियों पर विचार किया और पाया कि चोट आकस्मिक थी।
यह सुझाव देने के लिए कोई सबूत नहीं था कि जब प्रतिवादी ने बंदूक चलाई तो वह लापरवाही से काम कर रहा था। इस मामले में अपरिहार्य दुर्घटना का बचाव लागू किया गया, क्योंकि चोट प्रतिवादी की लापरवाही या जानबूझकर किए गए कार्य के कारण नहीं हुई थी। स्टैनली बनाम पॉवेल परिणाम अदालत ने प्रतिवादी के पक्ष में फैसला सुनाया, ये मानते हुए कि वह वादी की चोट के लिए उत्तरदायी नहीं था। निचली अदालत के फैसले को बरकरार रखा गया और वादी का दावा खारिज कर दिया गया। स्टैनली बनाम पॉवेल फैसले का महत्व। स्टैनली बनाम पॉवेल टार्ट कानून में एक महत्वपूर्ण मामला है, क्योंकि यह उन मामलों में अपरिहार्य दुर्घटनाओं की रक्षा स्थापित करता है, जहां चोट आकस्मिक है और प्रतिवादी की लापरवाही या जानबूझकर किए गए कार्य के कारण नहीं होती है। यह स्पष्ट करता है कि किसी प्रतिवादी को उन चोटों के लिए उत्तरदायी नहीं ठहराया जा सकता, जो वास्तव में आकस्मिक हैं और उनके किसी गलत आचरण का परिणाम नहीं है।